यादवों की यही हरकत उनको सत्ता से वंचित कर देगी। सोशल मीडिया पर खूब माहौल बना है। माहौल बना है क्योंकि गया जिले के अतरी में एक लड़के की हत्या होती है और हत्या करने वाले के ऊपर जिस पर आरोप लगा है उसका नाम बैजू यादव है। बैजू यादव कौन है तो इसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया और एक बार फिर से बताते हैं कि बैजू यादव को लेकर कहा जा रहा है कि वो तेजस्वी के खास हैं, क्योंकि वो तेजस्वी यादव के साथ फिर सिर्फ फोटो नहीं खिंचाते बल्कि मंच पर बैठते भी हैं। अब वापस आइए, सोशल मीडिया पर गया के अतरी में एक हत्या होती है। हत्या जिस लड़के का होता है उसका नाम विकास कुमार होता है। इसके पहले भी बैजू यादव पर आरोप लगा कि उन्होंने एक आदमी की हत्या की और अब इसको लेकर माहौल बना है कि भूमिहार को चुन चुनकर मारा जा रहा है और गया के अतरी में ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि हम ही दबंग हैं। सबसे पहले आप भूमिहार नेता आशुतोष कुमार क्या लिखते हैं, दो लाइन में हम उसको बता देते हैं। आशुतोष कुमार कहते हैं कि गया में हम पहुंचेंगे, अभी बिहार से बाहर हैं, लेकिन गया की प्रशासन तैयार रहे। कोई भी सड़क छाप दो टके का मवाली किसी को मारकर कोई अपने आप को दादा घोषित नहीं कर पाएगा। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले आशुतोष कुमार ने पूरी बात क्या लिखी हम उसको पढ़कर सुना देते हैं। आशुतोष कुमार कौन? तो वही भूमिहारों को नेता जो चुनाव के वक्त पर, मतलब कि जब उपचुनाव था तो तेजस्वी यादव के साथ खड़े थे और भूमिहार मतदाताओं को कह रहे थे कि अब तेजस्वी को चुनिए, तेजस्वी को वोट दीजिए। वो आशुतोष कुमार लिखते हैं कि बिहार सरकार और गया जिला प्रशासन यदि बेलारू निवासी विकास के हत्यारे बैजू यादव को नहीं पकड़ पा रही है तो सार्वजनिक रूप से सरेंडर करे और हमें अनुमति दे। हमारी टीम सक्षम है उस सड़क छाप दो टके के मवाली को घसीट कर न्यायालय तक ले जाने में। प्रशासन से वादा है उस मवाली का कोई भी बाप दादा या मौसा उसके बचाव में खड़ा नजर नहीं आएगा। यह बात आशुतोष कुमार लिखते हैं। आशुतोष कुमार कहते हैं कि कोई भी उस मवाली का बाप दादा चाहे मौसा बचाव में नजर नहीं आएगा। और कहीं ना कहीं आप इस बात को समझिए कि गया में एक हत्या होती है और उसके बाद कहा जाता है कि राजनीति में इतनी पकड़ है, इसके कारण बैजू यादव अभी तक बचा हुआ है और अब उस एकमात्र बैजू यादव के कारण पूरा का पूरा माहौल बिगड़ा, सीधे तेजस्वी यादव पर सवाल उठा और अब बात भूमिहारों तक आ गई है। आशुतोष कुमार आगे लिखते हैं कि दो अक्टूबर को अतरी विधानसभा के बेलारू ग्राम निवासी मृतक विकास के घर पहुंच रहा हूं। बिहार सरकार एसआईटी गठित करे, सीआईडी बुलाए या सीबीआई जांच की अनुशंसा करे, हत्यारे को फांसी की सजा हो, इससे कम कुछ भी मंजूर नहीं होगा।
अब यह एकमात्र आशुतोष कुमार के द्वारा लिखा गया पोस्ट नहीं है, बल्कि सोशल मीडिया पर ऐसे अनेकों पोस्ट हैं जहां पर एक और एक ग्रुप है, वहां पर पोस्ट पर रिएक्शन 2000 है। आप समझिए कि 2000 लोगों ने उस पर रिएक्ट किया है तो उसका असर कितना गया होगा। और वहां पर खुलकर लिखा गया है कि गया जिले के अतरी में हत्यारा बैजू यादव द्वारा पूर्व में भी एक भूमिहार की हत्या करने का आरोप है और एक लड़के का हत्या कल किया है। हत्यारा बैजू यादव भूमिहारों का हत्या कर खुद को बड़ा क्रिमिनल घोषित कर इलाके में दहशत फैलाना चाहता है। अब इसे समझिए कि बैजू यादव को पुलिस पकड़ नहीं पाई रही पा रही है, या कई बार पहले भी शिकायत हुई लेकिन बैजू यादव पर ठोस कार्रवाई नहीं हुई और आज उसी का परिणाम है कि स्थिति इतनी बिगड़ी है कि वहां पर विजय सिन्हा जाते हैं, तेजस्वी यादव पर सीधे सवाल उठता है। इसके बाद दूसरी बात कि भूमिहारों को लेकर माहौल बनता है। आशुतोष कुमार कहते हैं कि बाप दादा उसका मौसा कोई नहीं रोक पाएगा, प्रशासन कह दे कि हम नहीं पकड़ पाएंगे, बैजू यादव को घसीट कर हम न्यायालय तक पहुंचाएंगे। और कुल मिलाकर जिस प्रकार का माहौल बन रहा है वो ना राजनीति के लिहाज से ठीक है, ना तेजस्वी यादव के आगे आने वाले राजनीतिक भविष्य के लिए। और प्रश्न तो सीधा उन पर लग रहा है कि बैजू यादव राजद का नेता है, उनका करीबी है, तो उस पर कार्रवाई अब तक क्यों नहीं हुई। बाकी आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा इससे जुड़ा हुआ हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।